आज की जो वीडियो है वो होने वाली है एक Amazon Makeup Haul Plus Review वीडियो मैंने Amazon से कुछ makeup products बाइ किये हैं तो आज मैं उसी को Haul Plus Review करने जा रही हूं तो जो सबसे पहला product है वो है इंसाइड का Metallistic Glitter Eyeshadow Glitter Liquid Eyeshadow है इसका यह जो shade है वो है 07 Buzz की packaging पुछ इस तरीके की है Black Cardboard की packaging यह जो आपका product है वो है water-based, silicon-free, paraben-free, long-wear, water-resistant इस तरीके की क्यूटी पैकेजिंग में आता है इसकी पैकेजिंग है वो बहुत सिमिलर स्वीज़ी के Liquid Eyeshadow के जैसे में जो आपको quantity मिलती है वो है 4 ml इसमें इसमें एक हुआ है इस स्वीज़ी पैलिस्टिक गिलिटर आइशएडव इंसाइड मेकप एसेंशियल और इसका जो सेड है वो अगें 07 Buzz है इस 07 Buzz में जो शेड है वो है यह मैंने अजो अभी अप्लाई के आइस पर वही शेड है यह जो शेड है यह थोड़ा सा पिंक रोजी पिंक टाइप क अजो शेड है और आपकी आइस पर बहुत देर तक स्टे करता है अगा बहुत ज़ता है अगा बहुत ज़ता है यह मेकप नहीं करना जाते है तो आप प्रांजेशन शेड के बाद से लगा कि अप्लीट कर सकते हैं और यह बहुत ही सॉफ्ट सा लुक देता है यह अपकी नहीं है यह बहुत ही बीटिफुल सा रोजी पिंक शेड है अगर आप लेना चाहते है तो आप बात करते हैं इसकी प्राइस की इसका जो प्राइस है वो है 180 रूपीज फोर्डेबल एंड बहुत ही अच्छा ग्लिटर आइशाडव है अगर आप लिक्विड आइशाडव चा इसका जो शेड है यह बहुत ही बीटिफुल सा सी ग्रीन शेड है आप देख सकते हैं आप देख सकते हैं यह थोड़ा सा रिफलेक्ट भी करता है अगर आप इसे मूव करते हैं तो इसमें तोड़े से गोल्डन पार्टिकल्स भी है इंसाइट की जितने भी लिक्विड इसके वज़े से वह रिफलेक्ट का आप देख सकते हैं दो शेड कितने ही बीटिफुल है यह बहुत ही न्यूट्रल सा शेड है अगर थोड़ा सा भी हैवी लुक चाहते तो आप यह वाला शेड दे सकते हैं और इसमें बहुत सारे शेड अवेलिबल इसे लाइनर के जैसे अगर आप यह यूस करते हैं तो यह बहुत ही अच्छा लगे का लाइनर के जैसे इस प्रोड़ट का भी लिंक में डिस्क्रिप्शन में मैंशन कर दूंगी अगर आप बाय करना चाहें तो आप बाय कर सकते हैं तो जे नेक्स प्रोड़ट है वह भी है इनसाइड का यह है तो मुझे ही लगा था कि यह पाउडर हाइलाइटर है बट यह है क्रीम हाइलाइटर बट यह बहुत ही अच्छा एन अफॉरड़बल है इस प्राइस जस 99 रुपीज है और इसमें चार शेड्स अवेलिबल है तो मैंने यह सिल्वर शेड लिया है इसका जो शेड है वो है 04 इसमें सिर्फ चार शेड्स अवेलिबल है अगर आप इसे आईशाइडो के जैसे भी यूज करना चाहते है तो आप इसे यूज कर सकते हैं यह बहुत ही अच्छा लगने वाला है आप देख सकते हैं यह बहुत ही पिगमेंटेड है यह बिल्कुल भी केक ही नहीं लगता है और यह फिंगर की हेट से भी बहुत अच्छे से अपलाई हो जाता है आप देख सकते हैं कितना ज्यादा पिक्वेंटेट है अगर आपको वाइड लाइनर चाहिए तो आप इसे लाइनर के जैसे भी यूज़ कर सकते हैं और इसका जो फॉर्मूला है वह बहुत ही क्रीमी और अगर आप इस बिल्कुल भी नहीं आप देख सकते हैं अगर आप बिगिनर है यह प्रोफेशनल है तो भी आप यह लाइड यूज़ कर सकते हैं यह बहुत ही अच्छा है और आपको यह फेस पर बहुत देर तक स्टे करता है तो अगर आपको यह पसंदा आय तो प्लीज आ यह मेकयप फिकजर इसकी ऑअटर पैकेजिंग कुछ इस तरीके की है अप देख सकते हैं यह पूले वाइट पॉक्स में आता है पैकेजिंग है कुछ इस तरीक की है यह वाइट बाक्र में आता है INSIGHT MAKEUP FIXER, MAKEUP ESSENTIALS, LONG LASTING MAKEUP SETTING SPRAY इसमें जो आपको क्वैंटिटी मिलती है वो है 75 ml as you can see, अब देख सकते हैं जो आपको क्वैंटिटी मिलती है वो है 75 ml और ये बहुत ही क्यूट सा चोटा सा MAKEUP FIXER है आपको देखने में लगता होगा ये बहुत होटा है तो इसमें आमाउन बहुत ही कम आता हूँ तरस्त में प्राइस के अकॉर्डिंग ये मेकप FIXER बहुत ही अच्छा है आपके बेस को बहुत देर तक लोग करके रख रख रहा है इसे में आपको अप्लाइ करके भी दिखाती हूँ कितना डूई एफेक्ट दे रहा है वट इसे ड्राइ होने दे आप एक बीटी ब्लेंडर की हल्प से उसे बाद में पैट कर दे तो आपका जो भी आपका जो भी बेस है वह आपकी पेस पेस्टिक हो जाएगा इस मेक अप्सेटिंग स्प्रे की जो इसमेल है वह बहुत ही हार्ड है बट वह सिर फाइफ टें शेकंड सखी थी आपको तो इसमेल रहती है यह बहुत ही अच्छा मेंक फिक्सर है आप देख सकते है इसकी पैकेजिंग भी बहुत क्यूट एपिछ जो प्राइस बहा है इस जितने भी makeup products रहे हैं बहुत ही affordable है इनकी लिप्स्टिक की starting होती है 60-70 रूपीज से आप भी makeup setting परे ले सकते हैं इसका प्राइस रूपीज अपर रहे हैं रूपीज एक फुल बॉटल 75 ml की कॉइंटिटी मिलती है अगर आप इसे डेली भी यूज़ करते हैं तो भी यह बहुत अच्छा है और यह आपके face को बहुत और यह आपके face को बहुत देर तक long last बनाने में help करता है इस प्रोड़क्ट है वो है यह blue heaven की lipstick इसका जो shade है वो है 11 इसमें जो आपको quantity मेलती है वो है 6 ml इसमें जैसे की लिखा हुआ है हापल स्टे weightless liquid matte तो यह बहुत ही weightless है बहुत ही जादा weightless lipstick है आप आप लिप्स्टिक अप्लाई करते हैं तो आपको लगे का भी नहीं कि आपने कुछ अप्लाई किया हुआ है इसका जो shade है वो बहुत ही बहुत ही beautiful सा nude shade है आपको बाहर से ही packaging में nude shade दिखता है बट आप जब इसे apply करते हैं तो यह थोड़ा सा pink nude के करते हैं मैं आपको अप्लाई करके दिखाती हूँ आप देख सकते हैं बहुत ही beautiful सा और बहुत ही weightless nude shade है lipstick का यह बहुत ही अची lipstick है और बहुत ही अफॉर्डिक सकते हैं इसका texture है इसका formula कितना अच्छा है मैं आपको अपने lips पे भी apply करके दिखाती हूँ आप देख सकते हैं कितना beautiful shade है यह आप बहुत ही budget friendly nude shade ढून रहे हैं तो आपको यह ज़रू ट्राय करना चाहिए अगर आप fair skin tone के हैं तो आप बहुत अच्छी जाने वाली है अगर थोड़ सा medium to dark skin tone के हैं तो आपके ओपर यह उतना अच्छा ना लगी बट अगर आप fair skin tone के हैं तो आपके ओपर यह lipstick बहुत अच्छी लग अच्छी लिप्स्टिक है आप देख सकते हैं इसका शेट कितना अच्छा है यह थोड़ा थोड़ा सा pink nude में convert हो रही है आप देख सकते हैं इसको थोड़ा सा time लगता है pink nude में convert होने में पहले पहले तो यह nude brown ही शेट दिखता है थाल यह हैं जहिए